विल्कम फ्रेंट्स आचारेम पर आपका स्वागत है और आज आए चलते हैं इंस्टिट्यूट आप बैंकिंग पर्सनल सेलेक्शन के होम पेज पे और देखते हैं इसमें नया क्या है दोस्तों आप इसके बारे में जानते ही होंगे कि जो बैंकिंग सेक्टर है जिसमें निस आपका CRP Clark 12th फार वेकेंसी आप 2023 और 2024 के लिए हैं इसमें मुख्य मुख्य बिंदू देख लेते हैं इसका डिटेल नोटिफिकेशन भी आ चुका है हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बाक्स में लिंक वहां से आप डारेक्ट एक्सेस कर लेना या डाउनलोड कर लेना तो इसमें देख लेते हैं participating bank कौन कौन से हैं तो bank of ब्रोधा है canera bank है Indian overseas bank है यूको bank है union bank of India है पंजाब national bank पंजाब सिंध Central bank of India Indian bank bank of महरास्टा और bank of India है इसमें देख लेते हैं online registration including edit modification आप application by candidate ये कब से कब तक रहेगा तो ये 1 जुलाई 2022 से 21 जुलाई 2022 तक रहेगा application fees जो है वो आप online कब तक भर सकते हैं तो ये भी 1 जुलाई से 21 जुलाई तक है pre-exam training के लिए दिया हुआ है यह हम देख लेते हैं online examination preliminary preliminary तो यह सितंबर 2022 में एक tentative date है इसमें फिर वदल हो सकता है result of online examination क्या है तो इसमें सितंबर October 2022 download का later online exam means सितंबर October 2022 में यह जो online main examination होगा वो October 2022 में होगा और department जो होगा April 2023 में होगा तो यह tentative date दिया हुआ है इसके आधार पे आप देख सकते हैं eligibility criteria में हम देख लेते हैं age सबसे मुख्य चीज है age तो इसमें age है minimum 20 साल और maximum 28 साल जिसका calculation होगा एक जुलाई 2022 के base पे और जो categories wise जो relaxation age में मिलती है वो मिलेगी जो governments के नाम सोते हैं उसके आधार पर educational qualification में देख लेते हैं तो दोस्तों यहां पर आपके पास होना चाहिए degree graduation किसी भी डिस्प्लीन से जो recognized to university से और जो दूसरी चीज है वो है आपका computer literacy computer literacy होनी चाहिए जिसमें आपको operating and working knowledge in computer system यह mandatory है इतना तो आना ही चाहिए और तीसरी चीज क्या है कि provinces in the official language of the state जिस state के लिए आप भर रहे हैं उस state का जो language हो आपको आना चाहिए तो यह मुख्य मुख्य चीजे हैं detailed notification आप हमारे लिंक से ले लीजिएगा हम description box में दे देंगे मुख्य था इसमें की notification के बारे में बताना यदि आप banking sector की त्यारी कर रहे हैं clerical cater की कर रहे है especially यह भी clerk के लिए ही आया है CRP clerk यहां पी देखिए आप यह तो यदि आप clerical cater के लिए त्यारी कर रहे हैं तो आप के लिए बेहतर opportunity है क्योंकि आप COVID का आल जो था वो भी लगभग समाप्थी हो चुका है आप बढ़िये त्यारी करें और banking sector में पहुँचें हमारी शुब कामना यह आपके साथ है साथ ही अरिया आप हमारी चैनल में नए है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हम फिर से नए वीडियो के साथ मिलेंगे तब तक के लिए जैहिन थैंक्यू